हमारे पुराणों में कहा गया है कि जिस मनुष्य की मृत्यु पंचक नक्षत्र में होती है उसकी आत्मा को आसानी से मुक्ति नहीं मिलती और उसी नक्षत्र में एक वरुण नाम के आदमी की मृत्यु हो गई। वरुण के दो भाई और हैं, विपुल और वासु, लेकिन संयोग से तीनों की पत्नियां मर चुकी है और तीनों के एक एक बच्चे हैं। वरुण के अंतिम संस्कार से पहले पंडित जी ने विपुल को इस पंचक काल के बारे में बताया और कहा कि इस काल के प्रकोप से बचने के लिए पांच पुतलों में एक अलग पूजा विधि से प्राण प्रतिष्ठा करनी होगी और फिर उन पुतलों को भी चिता के साथ जलाना होगा। विपुल और वासु तैयार थे, लेकिन वरुण का बेटा तरुण, उसे ये सब फालतू लग रहा था, वो इसके खिलाफ था। तरुण यूरोप में पढ़ाई करता है और जब से वो वहां गया था उसे अपना कल्चर और परंपराएं फालतू लगने लगी थी, इसलिए वो चाहता था उसके पापा का बस नॉर्मल अंतिम संस्कार हो जाए। विपुल के कहने पर पंडित जी ने पांच पुतले बनाकर उनकी प्राण प्रतिष्ठा तो कर दी, लेकिन जब उनका चिता में जलाने का वक्त आया तो तरुण जिद पर अड़ गया कि वो अपने पापा के साथ ये ड्रामा नहीं होने देगा, तो उसने उन पुतलों को चिता में नहीं जलाने दिया। पुतलों में प्राण प्रतिष्ठा के लिए एक अलग पूजा विधि काम में ली गई थी और इस वजह से पुतलों में बहुत ज्यादा नकारात्मक ऊर्जा पनप चुकी थी और वो अब जिंदा थे। तरुण ने उन पुतलों को साइड में एक बैग में रख दिया। वरुण का अंतिम संस्कार बिना उन पुतलों के हुआ और पूरा क्रियाक्रम खत्म होने के बाद वो लोग गलती से उस बैग को जिसमें वो पुतले थे उन्हें अपने साथ ले गए। तरुण अभी भी सभी से गुस्सा था, उसे घर में नहीं रुकना, तो विकी उसे अपने फार्म हाउस पर ले आया। विकी विपुल का बेटा है और तरुण का कजन। तरुण ने अगले दिन ही वापस यूरोप जाने का फैसला किया। वो बैग भी उन्हीं के साथ फार्म हाउस चला गया और वहाँ के केयर टेकर ने वो बैग घर के अंदर रख दिया। उसी रात केयर टेकर ने कुछ अजीब आवाजें सुनी और बिना किसी को बताए काम छोड़कर भाग गया। इस बात को हुए बहत्तर दिन बीत गए, सब कुछ नॉर्मल होने लगा। विकी और प्रीति की शादी होने वाली थी, लेकिन वरुण के मरने से वो शादी थोड़ी आगे खिसक गई और दोनों अब अपनी शादी की नई डेट निकालने के लिए बहुत एक्साइटेड थे, क्योंकि वो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। और एक दिन दोनों के परिवारों ने मिलकर शादी के लिए नई डेट निकाल दी जो ग्यारह दिन बाद की थी। शादी विकी के फार्म हाउस पर होनी है। फार्म हाउस का पुराना केयर टेकर भाग गया, उसकी जगह अब नया केयर टेकर आया है जिसका नाम त्यागी है और उसके साथ उसकी बेटी ट्विंकल भी वहीं रहती है। ट्विंकल सात आठ साल की थी। एक दिन वो पांचों पुतले उसे मिल गए। ट्विंकल उन्हें खिलौने समझ अपने साथ ले गई और अक्सर उनके साथ खेला करती। प्रीति के माता पिता उसकी शादी विकी से करवा तो रहे थे, लेकिन उनके मन में ये बात कहीं ना कहीं खटक रही थी कि विकी का परिवार शापित हो गया है, क्योंकि उन्होंने पंचक में हुई मौत का ठीक से क्रियाक्रम नहीं किया था। विकी की शादी अटेंड करने के लिए नेहा आती है। नेहा वासु की बेटी है, यानी विकी की दूसरी कजन। विकी उसे एयरपोर्ट से पिक करके फार्म हाउस लाता है, लेकिन दोनों जैसे ही फार्म हाउस पहुंचे, ट्विंकल एक पुतले से खेल रही थी और गलती से वो पुतला उसके हाथ से छूटकर जमीन पर गिर गया। जमीन पर गिरते ही उसके ऊपर से विकी की गाड़ी का टायर निकल गया। एक तरीके से वो पुतला मर गया और उस पुतले के मरते ही दूसरी तरफ नेहा के पापा वासु के ऊपर से भी एक ट्रक निकल गया और उसकी वहीं पर ही मौत हो गई। वासु बाई रोड शादी में आ रहा था। वासु की मौत भी वैसे ही हुई जैसे उस पुतले की हुई थी, एक टायर के नीचे दबके। विकी नेहा को लेकर फार्म हाउस गया था और वहां जाते ही अचानक नेहा को जगह जगह वरुण दिखने लगा, लेकिन नेहा ने सोचा ये शायद उसका वहम है। फार्म हाउस में विकी की शादी का प्रोग्राम शुरू होता है। मेहमान आ रहे थे, नाच गाना हो रहा था। इसी बीच विपुल को दीवार के ऊपर उन पांच पुतलों में से एक पुतला दिखा। पुतले को देखकर वो बहुत टेंशन में आ गया। उसे समझ नहीं आया कि इसे यहाँ किसने रखा। विपुल चुपचाप उस पुतले को घर के पीछे जला देता है, लेकिन उसे जलाते हुए ट्विंकल देख लेती है और उसे बोलती है कि अब बाकी तीनों गुस्सा हो जाएंगे। विपुल के पूछने पर कि बाकी कहाँ है, ट्विंकल उसे घर में ही एक जगह ले जाती है, लेकिन वहाँ बाकी के पुतले नहीं थे। ट्विंकल विपुल को बताती है कि वो यहीं रहते हैं पर कभी-कभी नहीं मिलते। तभी घर पर तरुण भी यूरोप से लौट आता है। वो शादी के लिए आया था और उसका बिहेवियर ऐसा था जैसे वो अपनी उन हरकतों के लिए शर्मिंदा है, लेकिन विकी को उससे अब कोई शिकायत नहीं थी। शाम को ट्विंकल को एक पुतला मिला जो घर के बीचों बीच पड़ा था। नेहा ने उसके हाथ में वो देखा तो उसे भी वो थोड़ा अजीब लगा। उसने तुरंत जाकर ट्विंकल के हाथ से वो पुतला लेकर फेंक दिया। पुतला सीधा एक पानी की बाल्टी से टकराकर टूट गया और उसकी गर्दन बाल्टी में भरे पानी में गिर गई। मतलब यहाँ तीसरे पुतले की भी मौत हो गई। ये पानी में डूबकर मरा है। और थोड़ी ही देर बाद नेहा और विकी मस्ती कर रहे थे। मस्ती करते करते नेहा गलती से ऊंचाई से गिर गई और सीधी गंदे पानी के छोटे से तालाब में गिरी जो घर के पीछे बना हुआ था। वो थोड़ा गहरा था, लेकिन वक्त रहते विकी और तरुण ने उसे बचा लिया। और दूसरी तरफ सोते वक्त विपुल को भी ऐसा सपना आया जैसे वो आग में जल रहा है और सपने की वजह से वो नींद में चिल्लाया। विकी और तरुण ने जाकर उसे शांत करवाया। विकी ने भी नोटिस किया कि तरुण जब से आया है वो ऐसे घूम रहा है जैसे शादी में नहीं किसी मातम में आया हो। विकी ने उससे उसके ऐसे मूड का रीजन पूछा तो उसने माना कि उससे बहुत बड़ी गलती हो गई, उसे उस दिन उन पुतलों को जलवा देना चाहिए था, वो अब हमारे परिवार के पीछे पड़ गए। विकी उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा होता है कि उसे उस वक्त टांग अड़ाने की क्या जरूरत थी। तरुण ने अपनी गलती की माफी मांगी और विकी से कहा कि वो बस उसके साथ एक जगह चल ले। विकी मान गया। रात को सोने से पहले नेहा बाथरूम में गई और उसे वहाँ किसी और के भी होने का एहसास हुआ। वो जब बाहर आने वाली थी अचानक किसी ने उसे धक्का दिया। वो सीधी पानी से भरे बाथ टब में जा गिरी। पहले बेहोश हुई और बाद में डूबने से उसकी मौत हो गई, जैसे उसकी वजह से वो पुतला मरा था। अगली सुबह विपुल को खबर मिली कि उसके भाई वासु की एक्सीडेंट में मौत हो गई। अपने भाई की मौत की खबर सुनकर वो अंदर से बहुत टूट गया। विपुल को जब वासु की मौत की खबर मिली, विकी भी वहीं था। वो नेहा को उसके पापा की मौत की खबर देने जाता है, लेकिन नेहा बार बार नॉक करने के बावजूद दरवाजा नहीं खोलती तो विकी दरवाजा तोड़कर उसके रूम में चला गया। अंदर जाने पर उसने देखा नेहा भी बाथ टब में डूबकर मर चुकी है। फिर बाप बेटी का एक साथ अंतिम संस्कार किया गया। अंतिम संस्कार के बाद विक्की नेहा का फोन चेक कर रहा था तो उसे एक नेहा का वॉइस नोट मिला जिसमें वो कह रही थी कि प्रीति को बचा लो। विक्की कुछ समझ नहीं पाया। तभी वहां उससे मिलने प्रीति आती है। वो विक्की को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है। ये सुनकर विक्की बहुत खुश होता है। और दूसरी तरफ प्रीति की दादी को उसका पंडित बोलता है कि विक्की के परिवार के ऊपर पंचक का दोष है, इस बात का कड़ाई से ध्यान रखना कि कुछ महीनों तक प्रीति गलती से भी प्रेग्नेंट ना हो जाए, वरना बहुत बड़ा संकट आ जाएगा। शाम को तरुण विकी को एक पहुंचे हुए तांत्रिक के पास ले गया और उसे सारी बात बताता है। तांत्रिक उन्हें इशारों में बताता है कि उन पर जो दोष है वो बहुत खतरनाक है, जो उन्होंने गलती से वो पुतले बचा रखे हैं। वक्त के साथ उनकी शक्तियां भी बहुत ज्यादा पावरफुल हो गई। पुतलों की आत्माएं अपने साथ एक एक इंसान की आत्मा भी जरूर लेकर जाएगी और इस चीज को कोई टाल नहीं सकता। लेकिन शायद तुम्हें ये चॉइस मिल जाए कि तुम उन पुतलों की आत्माओं के साथ किस इंसान की आत्मा भेजना चाहो। तांत्रिक से बात करके विकी और तरुण अपने घर आ गए और विकी को इस बात की टेंशन हो रही थी कि इन सब चीजों का असर प्रीति और उसके बच्चे पर ना हो जाए और यही टेंशन तरुण को हो रही थी। वो नहीं चाहता था उसकी बचकानी हरकत की सजा और किसी को झेलनी पड़े और इसीलिए तरुण ने अपने ही कमरे में खुद को फांसी लगा ली ताकि एक पुतला उसकी आत्मा अपने साथ ले जाए। और दूसरे कमरे में विपुल की भी हार्ट अटैक से मौत हो गई और इसके पीछे भी पुतले की आत्मा ही थी। विकी के परिवार में सिर्फ अब वो ही अकेला जिंदा बचा था। उसने ही विपुल और तरुण का अंतिम संस्कार किया और अंतिम संस्कार के बाद विकी घर पहुंचा। घर पहुंचकर उसने पुतलों को ढूंढना शुरू किया और एक पुतला उसे मिल भी गया। विकी ने गुस्से में उस पुतले की गर्दन तोड़कर उसे मार दिया। विकी को फिर प्रीति का ख्याल आया। वो तुरंत अपनी गाड़ी लेकर प्रीति से मिलने निकल गया, लेकिन रास्ते में मौत उसका इंतजार कर रही थी। पांच में से चार पुतले मर चुके थे और एक जिंदा बचा पुतला विकी से भी बदला लेने वाला था। रास्ते में ही विकी का एक खतरनाक एक्सीडेंट हो गया। गर्दन टूटने से उसकी दर्दनाक मौत हो गई, जैसे उसने उस पुतले को मारा था। यहीं पर पंचक के श्राप के कारण विकी के साथ उसका पूरा परिवार भी खत्म हो गया। पांचों पुतलों ने पांच जानें ले ली। विकी के मरने से वो श्राप प्रीति और उसके बच्चे तक नहीं पहुंचा और यहीं पर ये कहानी खत्म हो जाती है। यहाँ तक पहुंच गए हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कहानी के साथ।